नमस्कार, मैं हूं काजल मिश्रा, स्वागत है आपका N1 Live पे। राहुल गांधी से नेशनल हेराल्ड केस में ईडी की पूछताछ को लेकर कांग्रेस के हल्ला बोल पर भाजपा ने भी हमला बोल दिया है। केंद्रीय मंत्री स्मृति इरानी ने सोमवार को bjp मुख्यालय में एक प्रेस वार्ता में कहा कि स्वतंत्रता सेनानियों ने मिलकर नेशनल हेराल्ड की स्थापना की थी और कांग्रेस ने उसे चलाने वाली कंपनी एसोसिएटेड जर्नल्स लिमिटेड की संपत्ति पर ही कब्जा कर लिया।
दोबारा कहती हूं, 2010 में जिस कंपनी की स्थापना चैरिटी के लिए हुई, 2016 में उस कंपनी ने इस बात को स्वीकारा कि हमने कोई चैरिटी नहीं की। जिस कंपनी को कांग्रेस पार्टी ने 90 करोड़ का लोन लिया, उस कंपनी के लिए लोन कांग्रेस पार्टी ने माफ किया और उसका मालिकाना हक गांधी खानदान के पास दर्ज कराया। उस मालिकाना हक के संदर्भ में दिल्ली हाईकोर्ट की टिप्पणी मैं दो बार पढ़ चुकी हूं। हाईकोर्ट ने सारा एविडेंस देखने के बाद कहा कि एजीएल के ऊपर यंग इंडियन का मालिकाना हक अपने आप में क्लैंडेस्टाइन है, सरेप्टिशियस है। आज ईडी या इन्वेस्टिगेटिव एजेंसीज के ऊपर इस प्रकार का दबाव डालना कहां तक लोकतंत्र और संविधान का सम्मान है, इस प्रश्न का उत्तर निश्चित रूप से गांधी खानदान को देना चाहिए। क्यों एक कंपनी जो अखबार का प्रकाशन करती थी और अब रियल एस्टेट का धंधा करती, उसमें गांधी खानदान की इतनी रुचि है? इसका मतलब रियल एस्टेट से मोह मात्र जीजाजी का नहीं, पूरे खानदान का है।
bjp मुख्यालय में मीडिया से बात करते हुए स्मृति इरानी ने कहा कि पूरी दिल्ली को घेर लिया गया है, क्योंकि जो जेल से बेल पर हैं उन्होंने अपने भ्रष्टाचार का खुलासा होने पर जांच एजेंसी पर दबाव डालने के लिए देश भर में अपने वरिष्ठ नेताओं को दिल्ली बुलाया है। राहुल गांधी को भ्रष्टाचार के मामले में जांच एजेंसी द्वारा तलब करने और कांग्रेस पर दिल्ली में अराजकता फैलाने का आरोप लगाते हुए ईरानी ने कहा कि कांग्रेस नेताओं का यह मार्च लोकतंत्र को बचाने के लिए नहीं बल्कि गांधी खानदान की 2000 करोड़ रुपए की संपत्ति को बचाने का प्रयास है। केंद्रीय मंत्री ने गांधी परिवार पर सीधा निशाना साधते हुए कहा कि 1930 में 5000 से ज्यादा स्वतंत्रता सेनानी को शेयर होल्डर बनाने के साथ ही अखबार के प्रकाशन को लेकर एसोसिएटेड जर्नल लिमिटेड कंपनी की शुरुआत की गई थी, लेकिन आज इसका मालिकाना हक गांधी परिवार के पास है और यह रियल एस्टेट का कारोबार कर रही है। स्मृति इरानी ने राहुल गांधी के समर्थन में दिल्ली में जुटे नेताओं को राहुल से सवाल पूछने की नसीहत देते हुए कहा कि आज जो लोग जांच एजेंसियों पर दबाव डालना चाहते हैं उन्हें दिल्ली हाई कोर्ट के 2019 के जजमेंट के वाक्य पर गौर करना चाहिए, जिसमें अदालत ने कहा था कि एजीएल के ऊपर राहुल और सोनिया गांधी का मालिकाना हक गैरकानूनी तौर पर संपत्ति पर अधिकार जमाने का एक प्रयास है।
The Congress is hardly opposition.
Secondly, Robert Vadra is hardly in a position to give character certificates. Thirdly, I have here, through this press conference, highlighted the entire course of action. And lastly, the fact that this entire economic transaction between AGL and Young Indian has been reflected upon by the Delhi High Court. The Delhi High Court has made a statement. Can that be denied by either the Gandhis or the Vadras? My question to the Gandhi Khandan again is this. What is your relationship with one of the companies of a Hawala entry operator, namely Dotex Merchandise Private Limited? Why would the Congress party waive off a 90 crore loan? And what is Rahul Gandhi's interest in real estate businesses which are now worth 2000 crores? आज तक आपने कोई भी ऐसी कंपनी देखी है जिसको बनाने में चंद लाख रुपए लगे और जो मात्र शेयर ट्रांसफर के माध्यम से 2000 करोड़ का मालिक बन जाए बिना एक इकोनॉमिक एक्टिविटी किए? मुझे लगता है कि मैंने अभी इस विवरण के माध्यम से स्पष्ट कर दिया है। साल 2008 में गांधी खानदान की कंपनी ने कहा कि हम अखबार का प्रकाशन नहीं करेंगे, रियल एस्टेट का धंधा करेंगे। साल 2010 में जब हमारी सरकार नहीं थी तब गांधी खानदान ने एक ऐसे कंपनी की स्थापना की जिसके माध्यम से उन्होंने 2000 करोड़ की संपत्ति हड़पी। और इस संदर्भ में एजीएल और यंग इंडियन का जो संबंध है, इसके संबंध में 2019 में दिल्ली हाई कोर्ट की टिप्पणी मैं ऑलरेडी यहां पर बता चुकी हूं। तो आप करें काले धन को एकत्रित करने का काम और फिर आंख दिखाएं इन्वेस्टिगेटिव एजेंसीज को और कहें कि हम भ्रष्टाचार करें तो आंख मूंद लो, ये संविधान के माध्यम से संभव नहीं है। Nobody is above the law, not even Rahul Gandhi.
N1 live की ये खास रिपोर्ट।